हेलो व्यूवर्स, वेल्कम बैक टू माई चैनल दिल्ली के लजीज खाने दोस्तों आज हम आपके लिए ठंडी ठंडी मेंगो शिकन जी की रेसिपी लेकर आए हैं जो बहुत जादा इंस्टेंटली बन जाती है और यह आप 2-3 मिनट में बहुत असान इसे घर पर बना सकते हैं यह फूड इस्ट्रीट रेसिपी है तो यह रेसिपी हम आपके साथ शेयर करते हैं तो चलें इसे बनाना शुरू करते हैं यह हमने दो मेंगो लिए हैं और इसको हमने काट लिया है अच्छे से और यह हमने चीनी लिए है चार टेबली स्पून हम चीनी डालेंगे और आधा नीबु का रस डालेंगे और यह आइस क्यूब से और हाफ टी स्पून हम यह काला नमक डालेंगे अगर आप चाहें तो काला नमक इसकिप कर सकते हैं तो सबसे पहले हम blender jar के अंदर ये सारे mango's डाल देंगे, अब हम इसके अंदर नमक डालेंगे, half teaspoon और हम चार बड़े चमच चीनी के डालेंगे, ये बहुत अच्छी टेस्टी शिकंजी बनती है mango की, तो ये सारे ingredients हम डाल देंगे और ये आधा का पानी डालेंगे, और हम इसे अच्छी से blend कर लेंगे, पहले हम इसे blend करेंगे, फिर हम ice cubes टालेंगे, ये देखें ये अच्छी से blend हो रहा है, सिर्फ एक मिनट में ये अच्छी से blend हो जाएगा, अब हम इसके अंदर ये ice cubes टाल द गर्मियों में मैंगो की चल रहा है तो यह देखें अच्छे से ब्लेंड हो गई है और यह हमारी मैंगो शिकणी बनकर तयार है यह देखें बहुत ज्यादा अच्छी थीक पनी है और यह सर्फ करने के लिए तयार है हमने यह आपके लिए ठंडी ठंडी मेंगो शिकनजी बनाई है तो आप हमारी इस रेसिपी के साथ जाकर ठंडी ठंडी मेंगो शिकनजी बनाईए यह देखें यह सर्फ करने के लिए तयार है मेंगो शिकनजी और अगर यह रेसिपी आपको पसंद आई है तो लाइक शरूर क कीजिए सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकोन क्लिक कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो आपको मिल सके नेक्स्ट वीडियो में इंशाला आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई रेसिपी के साथ थैंक यू फर वाचिंग